एक गांव में एक गरीब लड़का रहता था जिसका नाम था भानु। इतनी बड़ी दुनिया में उसका कोई नहीं था, ना माता पिता ना भाई बहन। भानु बहुत ही मेहनती लड़का था। एक बार उसकी मेहनत से प्रसन्न होकर एक किसान ने उसे बैल दे दिया। भानु ने सोचा, बैल से किसी बंजर जमीन को जोतूंगा और उस पर फसल उगाने की कोशिश करूंगा। वह बैल लेकर चल पड़ा। गर्मी के दिन थे, फिर भी भानु अपनी धुन में बैलों को हाँकता हुआ चला जा रहा था। अचानक उसे लगा जैसे उसे कोई पुकार रहा है। उसने मुड़कर देखा तो तीन व्यक्ति शरारत से मुस्कुराते खड़े थे। भानु ने उनसे पूछा, आपने मुझे पुकारा था, क्या कोई काम है? उनमें से एक व्यक्ति ने कहा, तुम ये बकरा लेकर कहाँ जा रहे हो? भानु चौंक उठा, बकरा? ये बकरा नहीं है, बैल है। वो व्यक्ति जोर जोर से हंसने लगा और अपने साथियों से बोला, देखो इस पागल को, यह बकरे को बैल बता रहा है, जरूर इसने कोई नशा कर रखा है। उसकी बात सुनकर दूसरे व्यक्ति ने कहा, और बकरा भी कैसा, बिल्कुल मरियल सा, कोई इसकी कोड़ी भी ना दे। तीसरा व्यक्ति बोला, पर हमें इस बेचारे की सहायता करनी चाहिए, चार पांच रुपयों में ये बकरा खरीद लेते हैं। ये सुनते ही पहले व्यक्ति ने फटाफट पांच रुपए निकाले और भानु के हाथ में थमा दिए और बैल की रस्सी भी छीन ली। भानु बेचारा कुछ समझ भी नहीं पाया कि वो क्या करे और क्या कहे। वो अकेला था और वो तीन थे। वह समझ भी गया था कि वे तीनों मिलकर उसे बेवकूफ़ बना रहे हैं। भानु को ये भी अंदाजा हो गया कि उसने ज़्यादा चूं चपड़ की तो वो तीनों उसे पीटने लगेंगे और मुफ्त में ही बैल लेकर चल देंगे। सो उसने उस समय चुप रहना ही ठीक समझा। वो तीनों व्यक्ति बैल लेकर चल पड़े। वो भी थोड़ी दूर ही पहुंचे होंगे कि भानु भागता भागता उनके पास आया और उनसे कहा, आप लोग बहुत ही दयालु हैं, मेरे मरियल बकरे को सचमुच कोई ना पूछता, पर आपने इसके पांच रुपए दे दिए। आपसे बढ़कर सज्जन व्यक्ति मुझे कहाँ मिलेंगे। मेरा दुनिया में कोई नहीं है। यदि आप लोग मुझे नौकर रख लें तो मेरे भी कुछ दिन सुख से कट जाएंगे। उन तीनों व्यक्तियों ने सोचा, यहाँ तो मुफ्त में ही नौकर मिल रहा है। उन्होंने उसे अपने साथ ले लिया। भानु बहुत ही मेहनती लड़का था। कुछ ही दिनों में उसने तीनों का विश्वास जीत लिया। उनके घर के सारे काम करता, घर खर्च और पैसों का भी पाई पाई का हिसाब रखता।
तीनों उससे बड़े खुश थे। एक दिन भानु एक विचित्र सी टोपी लगाए घर में लौटा। वो तीनों व्यक्ति भानु की टोपी देखकर जोर जोर से हंसने लगे। वे बोले, ये क्या जोकरों वाली टोपी तुम पहनकर आ गए हो? पर भानु एकदम गंभीर मुद्रा में बना रहा। उसने कहा, ये टोपी जोकरों की नहीं है, यह एक करामाती ताज है। इसे पहनकर बाजार में हर चीज मुफ्त में ली जा सकती है। इसी कारण से तो मैं आपसे अपने खर्च के लिए कुछ भी नहीं लेता हूँ। तीनों व्यक्तियों को उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ। यह देखकर भानु ने कहा, आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा। कल बाजार में चलिएगा और इस ताज की करामात स्वयं देखिएगा। तीनों व्यक्तियों ने हामी भर दी और अपने काम धंधे पर निकल गए। उधर भानु वह टोपी पहनकर बाजार चला गया। उसने तीन बड़ी दुकानें चुनी। फिर उनके मालिकों को बड़ी बड़ी रकम देकर बोला, कल मैं अपने तीन मेहमानों के साथ आऊंगा। पहचान के लिए ये टोपी पहने रखूंगा। मेरे मेहमान जो भी खाएं पिएं, जो भी मांगें उन्हें सब दे देना, पर उनसे एक भी पैसा ना मांगना। ये पेशगी रकम आप रख लो, बाद में मैं हिसाब कर लूंगा। दुकानदारों को इसमें कोई आपत्ति नहीं थी। भानु का भी इसमें कोई नुकसान नहीं था। भानु ने भी वह रकम उन तीनों की एक गुप्त गुल्लक में से निकाल कर दी थी। दूसरे दिन सुबह वो तीनों व्यक्तियों को लेकर बाजार में पहुंचा। तब तक बाजार में उसके पेशगी रकम देने की बात फैल चुकी थी। सबने उसे कोई सिरफिरा रईस समझ लिया था। इसीलिए जिस दुकान के सामने से वह निकल जाता, उसका मालिक सिर झुकाकर बड़े ही अदब से खड़ा हो जाता। सारे बाजार का चक्कर लगाने के बाद भानु उन्हें एक बड़ी दुकान में ले गया। यहाँ खाने पीने की बड़ी ही स्वादिष्ट चीजें रखी थी। चारों ने छक कर भोजन किया। भोजन करने के बाद भानु उठ खड़ा हुआ। उसके साथ वो तीनों व्यक्ति भी बाहर निकलने लगे। जब वे लोग बाहर जाने को हुए तो दुकान का मालिक हाथ जोड़कर खड़ा था। वो बोला, फिर कभी जरूर पधारिएगा, यह आपकी ही दुकान है। भानु सिर्फ मुस्कुराकर रह गया। दुकान के आईने में उसने अपनी विचित्र टोपी कुछ ठीक की और फिर दुकान के बाहर हो गया। तीनों व्यक्तियों की आंखें फटी की फटी रह गईं। उन्होंने सपने में भी टोपी के चमत्कारी होने की बात नहीं सोची थी। वे अभी सोच विचार में डूबे ही थे कि भानु ने कहा, आइए आइए, अब कहीं और चलते हैं। तीनों व्यक्ति चुपचाप भानु के पीछे हो लिए। भानु दिन भर उन्हें बाजार में घुमाता रहा। दोपहर में वह उन्हें खाना खिलाने के लिए ले गया। शाम को भी उसने इसी तरह खातिरदारी की। तीनों व्यक्तियों को जैसे सब कुछ सपना सा लग रहा था। जहां पर भी भानु टोपी लगाकर जाता, उसकी बड़ी ही आवभगत होती। रात को वे घर लौटने लगे। रास्ते में ही उन तीनों व्यक्तियों ने उस चमत्कारी टोपी को खरीदने का निश्चय किया।
घर पहुंचते ही वो तीनों व्यक्ति भानु से टोपी खरीदने की बात करने लगे। भानु ने टोपी बेचने से इनकार कर दिया। वह बोला, यह तो मेरी पैतृक संपत्ति है, मैं इसे किसी कीमत पर नहीं बेचूंगा। उधर तीनों व्यक्तियों ने भी किसी भी कीमत पर वो टोपी हथियाने का निर्णय कर लिया था। उन्होंने भानु के आगे हाथ पैर जोड़े और टोपी खरीदने के लिए बहुत ही उतावलापन दिखाया। तब भानु ने कहा, आप लोग मुझे इतना लज्जित ना कीजिए, मैं ये टोपी आपको दे दूंगा। उस रात उन तीनों आदमियों ने एक बड़ी सी थैली में खूब सारे सोने के सिक्के भरे और वो सारा सोना भानु को देकर उससे वो टोपी खरीद ली। भानु रात के समय में ही अपना सारा माल बटोर कर उस बैल पर लाद कर चल पड़ा और रातों रात बहुत दूर निकल गया। सुबह हुई तो तीनों व्यक्ति टोपी की बदौलत बाजार का बाजार खरीदने के लिए चल पड़े। बाजार पहुंचने पर वे पहले उसी दुकान में गए जहां एक दिन पहले भानु उन्हें छक कर भोजन कराकर लाया था। टोपी के कारण मालिक ने उन्हें फौरन पहचान लिया। उसने उठकर उनकी आवभगत की और स्वयं खाने पीने की चीजें ला लाकर उनके सामने रखता गया। तीनों व्यक्तियों ने सोचा, टोपी अपना कमाल दिखा रही है। उन्होंने खूब छक कर खाना खाया, फिर डकार लेते हुए वहां से बाहर जाने लगे। जब वे बिना पैसे दिए बाहर जाने लगे तो दुकानदार ने कहा, जनाब पैसे तो देते जाइए। वो तीनों व्यक्ति तमक उठे, पैसे? पैसे किस बात के? और ये कहते हुए उनमें से एक ने टोपी दुकानदार की आंखों के सामने नचा दी। दुकानदार काफी तगड़ा आदमी था, वह अकेला ही तीनों के लिए काफी था। उसने लपक कर टोपी वाले व्यक्ति की गर्दन पकड़ ली और बोला, अब बताऊं तुझे किस बात के पैसे? तीनों व्यक्ति बड़े ही डर गए। उनमें से एक ने जल्दी जल्दी पैसे दिए और पिंड छुड़ाकर दुकान से बाहर हो गए। बाहर आकर वे आपस में झगड़ने लगे। टोपी पर अभी भी उन्हें विश्वास था। दो व्यक्तियों ने अपने तीसरे साथी से कहा, तुमने टोपी हाथ में ले रखी थी, इसी कारण इसका असर नहीं हुआ, तुम इसे सिर पर पहनो। तीसरे व्यक्ति को इस बात में सच्चाई लगी। उसने टोपी सिर पर रख ली। अब वो तीनों फिर से एक दुकान में गए। वहां पर भी उन्होंने मनचाही चीजें खरीदी। जब वे गठरी बांध कर चलने लगे तो दुकानदार ने उनसे चीजों के दाम मांगे। तीनों व्यक्तियों को कुछ ना सूझ पड़ा। घबराहट में टोपी पहना हुआ व्यक्ति दुकानदार के सामने आकर अपना सिर हिलाने लगा ताकि दुकानदार टोपी से प्रभावित हो जाए, पर इसका उल्टा ही असर हो गया। दुकानदार ने उसे जोरदार थप्पड़ मारा तो टोपी उड़कर भट्टी में जा गिरी और क्षण भर में ही वो जलकर राख हो गई।
टोपी को इस तरह भस्म होते देखकर तीनों व्यक्ति चीख चीख कर विलाप करने लगे। अब तो उस दुकान के सामने बहुत ही भीड़ इकट्ठा हो गई। जब तीनों व्यक्तियों ने रोते रोते करामाती टोपी के गुण बतलाए तो बाजार के लोगों का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। दुकानदारों ने उन्हें असली बात बताई। अब तो उन तीनों व्यक्तियों के होश उड़ गए। वे समझ गए कि उस लड़के ने उन्हें बेवकूफ बना दिया है और अपना बदला ले लिया। उस दिन से उन्होंने किसी को धोखा ना देने की कसम खा ली। और इधर भानु वो सोने से सिक्कों से भरी हुई थैली लेकर अपने गांव लौट गया। अब इतना धन उसके लिए पर्याप्त था। उसने अपना बाकी का जीवन बहुत ही आनंद से बिताने का निश्चय किया। ये कहानी है दो दोस्तों की, निर्मल और बिरजू। निर्मल और बिरजू बहुत ही पक्के दोस्त थे। निर्मल एक धनी परिवार से था। उसके पिता का गांव में अच्छा खासा व्यापार था, परंतु उसके पिता अव्वल दर्जे के कंजूस आदमी थे। किंतु निर्मल का स्वभाव इसके बिल्कुल विपरीत था। वो दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा आगे रहता। दूसरी तरफ बिरजू अनाथ था। बचपन में ही उसके माँ बाप गुजर गए थे। बेचारे की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब थी। वो बहुत ही गरीबी में अपने दिन गुजार रहा था। दोनों दोस्त बचपन से ही एक ही पाठशाला में पढ़ते थे, तभी से वो पक्के दोस्त थे। बिरजू गांव में मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पाल रहा था। एक दिन की बात है, निर्मल अपने दोस्त बिरजू से मिलने के लिए उसके घर पर गया। निर्मल ने देखा कि बिरजू खटिया पर पड़ा कराह रहा था। चार दिनों से वो बेचारा बुखार से तड़प रहा था। गांव के वैद्य ने उसे कई जड़ी बूटियां दी, परंतु कोई फायदा नहीं हुआ। बुखार कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। शहर जाकर डॉक्टर को दिखाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे। निर्मल ने उसकी बुरी हालत देखी और जान गया कि रकम ना होने के कारण वो स्वस्थ नहीं हो पा रहा था। निर्मल जब वापस अपने घर लौटा तो उसने अपने पिता को दोस्त की बीमारी के बारे में बताया और उसके इलाज के लिए थोड़ी रकम मांगी। ये सुनते ही कंजूस पिता नाराज हो उठा और वो निर्मल पर चिल्लाने लगा कि तुम पागल तो नहीं हो गए, अपने भिखमंगे दोस्त के लिए पैसे मांग रहे हो। इसी तरह तुम दूसरों की मदद करते रहोगे तो थोड़े ही दिनों में हमें भी उन्हीं की तरह भीख मांगनी पड़ेगी। और सेठ ने अपने बेटे को खूब खरा खोटा सुनाया।
असल में निर्मल के पिता को निर्मल और बिरजू की दोस्ती बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। उसकी वजह थी बिरजू की गरीबी। वो नहीं चाहते थे कि उनका बेटा किसी गरीब से दोस्ती रखे। उनका मानना था कि बिरजू सिर्फ धन के लालच में निर्मल से दोस्ती रखता है, उसकी नजर तो सिर्फ हमारी दौलत पर है और वो बीमारी के बहाने से निर्मल से पैसे ऐंठना चाहता है। परंतु निर्मल ने भी ठान लिया था कि वो अपने दोस्त बिरजू की मदद जरूर करेगा। निर्मल घर से निकलकर सीधा गांव के महाजन के पास गया और उससे पांच सौ रुपए का कर्ज ले लिया। वो अपने दोस्त को किराए की बैलगाड़ी से शहर ले गया और वहां से उसकी दवा शुरू करवाई। हफ्ते भर में ही बिरजू की तबीयत बिल्कुल सुधर गई। दसवें दिन महाजन निर्मल को ढूंढते हुए उसके घर पर पहुंच गया और उसके पिता से पूछा, क्या निर्मल घर पर है? पिता ने कहा, वो तो घर में नहीं है, तुम्हें उससे क्या काम है? महाजन ने बताया कि वो अपने दोस्त के इलाज के लिए पांच सौ रुपए लेकर गया था और हफ्ते भर में लौटाने का वादा भी किया था, परंतु आज दसवां दिन है। ये सुनकर पिता को बहुत ही गुस्सा आया। निर्मल के पिता ने महाजन को उसके पैसे ब्याज समेत लौटा दिए। महाजन चुपचाप वहां से चलता बना। थोड़ी देर बाद जब निर्मल घर पर आया तो उसके पिता ने उससे कड़े स्वर में पूछा, क्या तुम्हारी अकल घास चरने गई है? महाजन से कर्ज लेकर तुमने मेरी इज्जत मिट्टी में मिला दी। निर्मल ने बड़े ही दर्द भरे लहजे में कहा, मेरा दोस्त सख्त बीमार था, कोई दूसरा चारा नहीं था, इसीलिए मुझे कर्ज लेना पड़ा। इसमें इज्जत की क्या बात है? जब देखो आप पैसों की रट लगाते रहते हैं। बीमार माँ का भी आपने सही समय पर इलाज नहीं करवाया, इसी वजह से माँ भी मर गई। जरूरत पड़ने पर जो धन काम नहीं आता वो किस काम का? जाते समय क्या गठरी में बांध कर ले जाएंगे? ठीक उसी समय बिरजू वहां पर आ गया। उसने कहा, माफ कीजिए सेठ जी, मेरी वजह से आप दोनों के बीच में मनमुटाव हो गया। मैं आपके पैसे लौटाना चाहता हूं, परंतु अभी बीमारी से उठा हूं और मजदूरी करना शुरू नहीं किया। यदि आप मुझे अपने पास ही काम पर रख लें तो मेरी तनख्वाह में से आप अपना कर्ज वसूल कर लीजिएगा। निर्मल के पिता का मन तो नहीं था बिरजू को काम पर रखने का, परंतु उसने मन में सोचा कि ये मेरे कर्ज के बोझ के तले दबा रहेगा और मैं कई महीनों तक इससे मुफ्त में मजदूरी करवाता रहूंगा। यही सोचकर सेठ जी ने बिरजू को अपने पास काम पर रख लिया।
अब बिरजू रोज निर्मल के पिता यानी सेठ जी के पास काम करने जाने लगा। वो रोज सुबह उनकी दुकान पर जाता और वहां जो भी काम होता था वो करता। धीरे धीरे समय बीतता गया। बिरजू का एक महीना पूरा होने ही वाला था। सेठ जी महीने में एक बार पूर्णमासी के दिन उपवास रखते थे और पूरा दिन ना कुछ खाते थे और ना ही पीते थे, परंतु काम पर जरूर जाते थे। आज के दिन भी सेठ जी का उपवास था। उन्होंने पूरा दिन अन्न का एक दाना भी नहीं खाया और पानी की एक बूंद भी नहीं पी थी। फिर भी दुकान पर पूरा दिन व्यापार में लगे रहे। रोज की ही तरह उन्होंने रात में अपने पूरे दिन की रकम इकट्ठी की और उन पैसों की एक पोटली बनाकर घर की तरफ चल पड़े। उन्हें कुछ थकावट महसूस हो रही थी और कमजोरी सी भी लग रही थी। फिर भी वो तेज कदमों से अपने घर की तरफ चलते जा रहे थे। तभी अचानक चलते चलते उन्हें चक्कर आ गया और वो बेहोश होकर रास्ते में ही गिर पड़े। उनके धन की पोटली उनके हाथों से छूट गई। इसके बाद क्या हुआ सेठ जी को कुछ पता नहीं चला। जब उनकी आंख खुली तो वो अपने घर में थे और उनके सामने उनका बेटा निर्मल खड़ा था। सेठ जी ने निर्मल से पूछा, मैं तो रास्ते में ही गिर गया था, फिर यहां पर कैसे पहुंचा? तब निर्मल ने कहा कि आप रास्ते में बेहोश होकर गिर गए थे, तभी बिरजू वहां से गुजर रहा था तो वो ही आपको उठाकर घर पर छोड़कर गया है। तभी सेठ जी को ध्यान आया कि उनकी धन की थैली भी उनके साथ ही थी। वो अपने बिस्तर पर इधर उधर उसे ढूंढने लगे और सोचने लगे कि जरूर बिरजू ने उनके पैसे चुरा लिए होंगे। निर्मल समझ गया कि उसके पिता क्या ढूंढ रहे हैं। उसने तुरंत वो थैली पिता को देते हुए कहा, चिंता ना करें पिताजी, आपकी रकम पूरी तरह से सुरक्षित है। बिरजू इसे पूरी हिफाजत से मुझे पकड़ा कर गया है। आप उसके बारे में हमेशा गलत ही सोचते थे। अगर वो चाहता तो सच में ये पैसा लेकर भाग सकता था और आपको वहीं पर मरने के लिए छोड़ देता, परंतु उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि वो एक अच्छा दोस्त ही नहीं बल्कि एक अच्छा इंसान भी है। अब निर्मल के पिता को भी अपनी गलती का एहसास हो चुका था और वो अपने बर्ताव पर बहुत ही शर्मिंदा थे। इतने में बिरजू वहां पर आया, सेठ जी का हालचाल पूछने लगा। तब सेठ जी ने बिरजू से माफी मांगी और कहा, बिरजू तुम एक अच्छे और सच्चे दोस्त हो, मैं सारा जीवन तुम्हारा ऋणी रहूंगा। आज से हम सब में कोई भी मनमुटाव नहीं रहेगा। उसी दिन से निर्मल के पिता का बर्ताव भी बदल गया और वो भी जरूरतमंदों की सहायता करने लगे। निर्मल और बिरजू की दोस्ती पहले की तरह ही अटूट बनी रही।